Welcome to my channel rjvegkitchen. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी मूंग की, जो बहुत ही टेस्टी बनती है और बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसे रख सकते हैं और कभी भी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर एक कप मूंग दाल ले ली है, बिना छिलके वाली मूंग दाल है। 40 से 45 मिनट हम इसे भिगा लेंगे। 40 से 45 मिनट में अच्छी खासी भीग के तैयार हो जाती है। तो भीग गई है और मैंने इसे साफ करके धो के ले लिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन और हरी मिर्च। मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च और एक गांठ लहसुन की ली थी। अब हम इसको एक ग्राइंडर पे डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसका पतला सा पेस्ट बना लेंगे। अब एक मिक्सिंग बाउल पे इसको डाल देते हैं और साथ में जार को धो के भी इसमें डाल देंगे। इसका पतला सा ही बैटर हमें चाहिए। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ धनिया और पुदीना के बारीक कटे हुए पत्ते और डाल देंगे 1 टीस्पून नमक, 1/4 टीस्पून हल्दी powder, 1/2 teaspoon red chilli powder, 1/2 सब्जी मसाला, थोड़ा सा ऑरिगेनो डालेंगे और साथ में थोड़े से डालेंगे चिली फ्लेक्स। अब हमें बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। बैटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद उसकी कंसिस्टेंसी देखेंगे और यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अब एक तवा ले लेंगे, उस पर थोड़ा सा ऑयल छिड़क देंगे और इस तरीके से बैटर को फैला देंगे। ऊपर से सिक जाने पर थोड़ा सा ऑयल छिड़केंगे और इस तरीके से पलट लेंगे। देखिए एक साइड से बहुत अच्छा कलर आ गया है। आप चाहें तो इसे बिना ऑयल के भी पका सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर हल्का सा ऑयल प्रेस कर रही हूँ। दोनों साइड से कलर चेंज होने तक हमें अच्छे से सेक लेना है। मूंग दाल का चीला हमारा अच्छे से सिक चुका है और देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब इसे पलट लेते हैं और इस तरीके से हम हल्के हाथों से इसे फोल्ड कर लेंगे और अब ये सर्व करने के लिए तैयार है। इसे आप सॉस या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। सारे चीला हम इसी प्रकार से बना लेंगे। और अगर आपको मेरी ये मूंग दाल की स्पेशल रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट जरूर कीजिए। चैनल पे बने रहिए और मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।